नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनिल कुशवाहा आज आपके लिए पुनः लेकर आए हैं जो चर्चा का हमारा विषय है। चर्चा का विषय है जो हमारी सीरीज चल रही थी, और सीरीज कौन सी थी? तो सीरीज थी एल्गी एमसीक्यू। एल्गी के एमसीक्यू कौन से थे? वो एमसीक्यू थे जो TGT, PGT, LT, GIC, assistant professor में पूछे गए हैं, तो उन्हीं की ये नेक्स्ट कड़ी है। और आज देखते हैं कुछ बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की, और तो देखते हैं, शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि आप आ, तो गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे, गूगल जो प्ले स्टोर है मोबाइल का आपका, प्ले स्टोर पे जाएंगे और डालेंगे डॉक्टर नोट्स Biology, ये सिंबल बन के आएगा, वो हमारा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखते हैं, which of the following does not constitute of the bio fertiliser, निम्नलिखित में से कौन जैव खाद नहीं है। जैव खाद क्या होती है, पहले हम ये शब्द देख लेते हैं। जैव खाद, जैव खाद का मतलब होता है कि ऐसे जीव, ऐसे जीव या ऑर्गेनिज्म जो एज फर्टिलाइजर यूज करते हैं, एज फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर का मतलब होता है खाद के रूप में जीवों को प्रयोग करते हैं, वो जैव खाद के अंतर्गत आते हैं। तो वो जीव कौन कौन से हैं? तो जो जैव खाद के रूप में आते हैं, तो धान की खेती में किसका प्रयोग करते हैं? तो एजोला का। एजोला पूछता है धान की खेती में किसका प्रयोग करते हैं? एजोला का। तो ये क्या करता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, जिससे जो हमारी फसल है वो बहुत अच्छी होती है। बीजीए का मतलब क्या है? बीजीए का यहाँ मतलब है ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल। तो आलोसिरा तो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है धान के खेत में, तो जैसे नॉस्टॉक है, आलोसिरा है आदि। तो ये भी क्या है? तो ये भी बायो फर्टिलाइजर है। राइजोबियम, राइजोबियम क्या है? ये एक बैक्टीरिया है। राइजोबियम क्या है? एक बैक्टीरिया है जो कहाँ पाया जाता है? रूट नोड्यूल में पाया जाता है। रूट नोड्यूल में पाया जाता है। रूट नोड्यूल का मतलब समझ रहा है, जैसे मान लेते हैं ये जड़ होती है जो कौन सी दाल वाले पौधों में, तो वहाँ इस तरह से नोड्यूल पाई जाती हैं जिसे रूट नोड्यूल के नाम से जानते हैं। इसीलिए जो दाल वाली फसलें होती हैं उसमें यूरिया खाद का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि उसकी में जो क्या पाया जाता है, राइजोबियम बैक्टीरिया नोड्यूल में पाया जाता है, वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है और भूमि को उपजाऊ बनाता है। तो ये कहा जाता है, ये ध्यान रखिए, ये कहा जाता है कि जब कई फसलें बोई जाएं तो एक फसल जरूर हर दो या तीन वर्ष में एक फसल उस खेत में हरदम दलहनी फसल जरूर करनी चाहिए, दाल वाली फसल जरूर करनी चाहिए। तो उसकी जो उपजाऊ क्षमता है खेत की वो प्रॉपर आ जाएगी। तो ये तीनों क्या है? ये तीनों बायो फर्टिलाइजर हैं। मगर एनिमल जो एक्सट्रैक्ट है, जंतु उत्सर्जित पदार्थ है, ये क्या आते हैं? ये रॉ मटेरियल में आते हैं, जैसे कि यूरिन है, गोबर है आदि है, तो ये जैव फर्टिलाइजर के अंतर्गत नहीं आते हैं, तो ऑप्शन इसका हम डी सही करेंगे। और हम आपको बता दें कि हम जो हमारे डॉक्टर नोट्स परिवार है, डॉक्टर नोट्स फैमिली है, तो इसके लगभग, ध्यान रखिएगा, इसके लगभग 70 प्लस जो मित्र हैं वो TGT biology में सक्सेस हुए हैं, TGT biology में सहायक अध्यापक के रूप में चयनित हुए हैं। 40 प्लस जो हमारे मित्र थे वो PGT biology के इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए थे, जिनमें से लगभग 10 से लेकर 15 ऐसे हमारे मित्र हैं जो कि PGT के लिए अंतोगत्वा फाइनल सिलेक्टेड हुए। ये हमारी उपलब्धि रही और हम आपके साथ रात्रि में भी और दिन में भी लगातार मेहनत करते रहे, क्योंकि ये नॉन प्रॉफिट संस्था है। इसका उद्देश्य ही है कि बायो के क्षेत्र में बहुत बहुत बेहतर करना, और बायो को जो लोग निकृष्ट समझते हैं, निकृष्ट क्या जॉब की दृष्टि से बायो वैसे भी थोड़ी पिछड़ी हुई है, क्योंकि ये थोड़ा सा टफ एरिया है, क्योंकि अगर आप जूलॉजी से एमएससी करते हैं तो बॉटनी भी यहाँ पढ़नी, बॉटनी से एमएससी करते हैं तो जूलॉजी भी यहाँ पढ़नी है। जबकि जो फिजिक्स है, ध्यान रखिएगा, जो फिजिक्स है, फिजिक्स में अगर PGT करना है तो सिर्फ आपको फिजिक्स पढ़नी है। मैथ से अगर आपको PGT देना है तो आपको सिर्फ क्या पढ़नी है, मैथ पढ़नी है। केमिस्ट्री से देना केमिस्ट्री। मगर Biology एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आपको अगर Biology का देना है तो आपको जूलॉजी भी पढ़नी है और बॉटनी भी पढ़नी है। बेचारा एमएससी जूलॉजी किया तो उसको बॉटनी भी पढ़नी, जो बॉटनी किया जूलॉजी भी पढ़नी है। और नंबर ऑफ पोस्ट भी कम होती है, नंबर ऑफ पोस्ट भी बायो में कम आती है। जबकि साइंस में अगर देखेंगे, TGT में अगर साइंस में देखेंगे तो पोस्ट की भरमार रहती है। इसीलिए इस प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया, बनाया गया कि जो हमारे PGT के और TGT के मित्र हैं या एलटी की तैयारी कर रहे हैं या ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी कर रहे हैं या यूनिवर्सिटी लेवल पे तैयारी कर रहे हैं, तो बायो का कोई सटीक चैनल नहीं था कि जो बहुत अच्छा आपको मटेरियल दे सके। चयन क्या, चैनल तो बहुत है, ऐसा नहीं कि नहीं है, है मगर सटीक मैटर नहीं मिल पा रहा था, तो ये इस उद्देश्य से इसका निर्माण किया गया है। आप हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं, 899 की मेंबरशिप है, जहां आपको नोट्स भी मिलेंगे, प्रैक्टिस सेट मिलेंगी और सारी क्लासेस मिलेंगी। और क्लासेस कैसी होंगी तो ये भी देख लीजिए, ये इस तरह से हमारी क्लासेस होती हैं ऐप पर। आप इनका ये आप देख रहे हैं, इस तरह की हमारी क्लास होती है।
रहे हैं क्लास में हमारी चर्चा हो फोरा के अंतर्गत सब
ये आपको ऐसी सारी क्लासें आपको देखने को मिलेंगी। ये इस तरीके से सारी क्लासें आपको प्रॉपर आपको देखने को मिलेंगी, तो जिससे आपकी तैयारी बेहतर होगी।
स्पंज है, ये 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 मान लेते हैं स्पंज है। तो इसकी जो ये वाली खाली स्थान है इसी को।
तो चलते हैं अपने अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कहता है the red rust of tea is caused by a, चाय का लाल कीट रोग का कारक है। तो देखिए लाल जो कीट रोग है वो किसके कारण होता है, पहले इसको डिलीट कर लिया जाए।
तो आप हमसे जुड़ सकते हैं और आ, हमने वो करके दिखाया है या हमारे परिवार के सदस्यों ने वो करके दिखाया है जो कि असंभव था। कोई भी कोचिंग संस्थान इतने सिलेक्शन नहीं दे सकता है जितने हमने दिए। हमारे मित्रों का, ये सब हमारे मित्रों की मेहनत का, वो हमारे साथ भी बेचारे दो दो बजे रात तक पढ़ते रहे, तो उनको फ़ायदा तो होना ही था। क्योंकि हम आपको ये भी बता दें कि कोई भी शॉर्टकट नहीं है, बिना पढ़े शॉर्टकट नहीं है। लगभग लगभग छः छः सात आठ आठ माह से लोग हमारे साथ लगे थे, मेहनत कर रहे थे, अंतोगत्वा उनका चयन हुआ है। तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप ये सोच रहे हैं कि एलटी की वैकेंसी, एलटी की वैकेंसी में भी लास्ट नवंबर या फिर दिसंबर में आने की संभावना है, उसके दो तीन माह बाद एग्जाम हो जाएगा। तो अगर आप सोच रहे हैं जुड़ने के लिए तो जुड़ें। Red rust of tea caused by तो किससे होता है? तो ये प्रायः एल्गी के द्वारा होता है। कौन सा? सिफेल्यूरस होता है। कौन होता है? सिफेल्यूरस नाम का एक शैवाल होता है जो प्रायः, जिसके कारण ये एल्गा है जिससे रेड रस्ट ऑफ टी होता है, सिफेल्यूरस रस के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है in haplo haplontic life cycle of a micro organism meiosis take place in. सूक्ष्म जीव के हैप्लॉन्टिक जीवन चक्र में, हैप्लॉन्टिक जीवन चक्र में अर्धसूत्री विभाजन होता है। तो देखिए जो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब क्या होता है कि मैक्सिमम जो मैक्सिमम जो मैक्सिमम स्टेज होती है वो सारी हैप्लॉइड होती है, यानी अगुणित होती है या एक्स बोल सकते हैं। कुछ समय के लिए एक डिप्लॉइड स्टेज आती है, वो डिप्लॉइड स्टेज आती है जायगोट की। किसकी आती है? जायगोट की। और इसमें जायगोट से फिर क्या बनेगा? तो फिर बनेगा हमारा हैप्लॉइड प्लांट बनेगा। तो हैप्लॉइड प्लांट बनने के लिए यहाँ क्या चीज, किसकी जरूरत है? मियोसिस की जरूरत है, अर्धसूत्री विभाजन की। तो ये कहाँ होता है? प्रायः जायगोट में होता है। तो आप समझ गए होंगे। कार्पोगोनियम किसमें देखने को मिलती है? तो कार्पोगोनियम हमें रेड एल्गी में देखने को मिलती है। और रेड एल्गी हम जो बीएससी में पढ़ते हैं वो पॉलीसाइफोनिया भी पढ़ते हैं और बैट्राकोस्पर्मम। बैट्राकोस्पर्मम में कार्पोगोनियम डिप्लॉइड होती है, सॉरी हैप्लॉइड होती है, और पॉलीसाइफोनिया में ये टू एन होती है। क्वेश्चन बना है तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a male gamete with laterally inserted dimorphic flagella is found in. पार्श्व में लगे द्विरूपी कशाभिकाओं वाला नर युग्मक पाया जाता है। तो ये ऐसा, ये पार्श्व का मतलब क्या हुआ? इस तरीके से फ्लैजिला लगे हों, ये इस तरीके से, ये फ्लैजिला की कंडीशन हो, मतलब पार्श्व स्थिति पर। तो ये कंडीशन किस में देखने को मिलती है? तो ये देखने को मिलती है ब्राउन एल्गी में। किस में देखने को मिलती है? ब्राउन एल्गी या भूरे शैवाल में। ब्राउन एल्गी किसके अंतर्गत आते हैं? तो फियोफाइसी के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत? फियोफाइसी के अंतर्गत आते हैं। अब यहाँ देख लेते हैं कारा किसका सदस्य है? तो कारा क्लोरोफाइसी का सदस्य है। किसका है? क्लोरोफाइसी का। बाउचेरिया किसका है? तो बाउचेरिया क्लोरोफाइसी में भी दिया जाता है और कहीं कहीं इसको जेंथोफाइसी में भी रखा गया है। ध्यान रखिएगा, क्लोरोफाइसी में भी बाउचेरिया गिना जाता है, जेंथोफाइसी में। नॉस्टॉक किसका सदस्य है? तो नॉस्टॉक हमारा सदस्य है ब्लू ग्रीन एल्गी का, यानी साइनोफाइसी का, साइनोफाइसी का सदस्य। एक्टोकार्पस किसका सदस्य है? तो ये है फियोफाइसी का। किसका है? फियोफाइसी का। तो अब यहाँ किसमें ब्राउन एल्गी में ये पाए? तो फियोफाइसी में, तो ऑप्शन हम इसका क्या कर देंगे? एक्टोकार्पस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which one of the following prokaryotic algae possesses chlorophyll B? किसमें क्लोरोफिल बी पाया जाता है? तो जब हम क्लोरोफिल की बात करते हैं, ये ऐप पर क्लासें हमने सारी आपको उपलब्ध कराई हैं। क्लोरोफिल जो देखने को मिलता है तो ए तो कॉमन होता है, ए क्या होता है? कॉमन होता है, सब में देखने को मिलता है। और बी किसमें देखने को मिलता है? तो क्लोरोफाइसी में। किसमें? क्लोरोफाइसी में देखने को मिलता है। तो एनासिस्टिस दिया है, एनासिस्टिस किसका सदस्य है? तो ये साइनोफाइसी का। ऑस्लेटोरिया किसका सदस्य है? ए भी साइनोफाइसी का है, ए भी साइनोफाइसी का है। और साइटोनिमा भी किसका सदस्य है? तो साइनोफाइसी का। ये क्वेश्चन हमें नहीं आ रहा है, मगर ये हमें मालूम हो गया कि ये भी भाई साइनोफाइसी का है, ब्लू ग्रीन एल्गी ये भी है, ये भी है। अब बचा कौन ये? अरे तो यही सही कर लेंगे। और ये किसका सदस्य है? क्लोरोफाइसी का। तो क्वेश्चन ना आते हुए भी इस बेस पर आपको तैयार करने हैं, जब आपको डाटा आएगा तभी आप इनको सही कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following shows heterotrichous habit? Heterotrichous क्या होता है? पहले देख लेते हैं हेट्रो। हेट्रो मतलब होता है विषम। विषम का मतलब क्या होता है? विषम बोलते हैं ना, विषम। विषम का मतलब होता है अलग अलग, अलग अलग, अलग अलग। ये हो गया हमारा विषम। ट्राइकस माने क्या होता है? ट्राइकस माने होता है फिलामेंट। क्या होता है? फिलामेंट, एफ आई है फिलामेंट। तो आ, अब क्या होता है अलग अलग, तो इसमें क्या मतलब हुआ कि इसमें दोनों कंडीशन हो, यानी थैलस प्रोस्टेट भी हो। प्रोस्टेट का मतलब क्या होता है? जमीन पर या भूमि पर रेंग कर भी चलता हो और उसका कुछ भाग ऊपर की ओर उठा हो, तो ये भाग इरेक्ट कहलाता है और ये भाग प्रोस्टेट कहलाता है। क्या है? प्रोस्टेट कहलाता है, अर्थात जमीन पर रेंग कर चलना। ये कंडीशन हेट्रोट्राइकस करता है। यूलोथ्रिक्स हेट्रोट्राइकस नहीं, ये कैसा होमोट्राइकस है, मतलब इसमें एक ही फ्लैजला, मतलब एक ही इरेक्ट या फ्लैट होता है, पानी में तैरता रहता है। क्लेडोफोरा, साइटोनिमा, साइटोनिमा की खास बात होती है, ध्यान रखें क्वेश्चन बनेगा, स्यूडो ब्रांचिंग देखने को मिलती है। क्या? ब्रांचिंग। क्लेडोफोरा कैसा होता है? ब्रांच्ड ब्रांच्ड क्या है, ब्रांच्ड एल्गी है। यूलोथ्रिक्स की खास बात होती है गर्डिल शेप्ड, क्या, या सी शेप्ड क्लोरोफिल पाया जाता है, या क्लोरो सॉरी क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। इसका एक और, और बात, इसमें क्वाड्रिक बहुत क्वेश्चन पूछता है, क्वाड्री फ्लैजिलेट स्टेज पाई जाती है, ध्यान रखिएगा क्वाड्री फ्लैजिलेट स्टेज। इनमें जो जू स्पोर आपस में मिलते हैं तो क्वाड्री फ्लैजिलेट स्पोर बनते हैं, स्टेज बनती है। बहुत ही उम्दा क्वेश्चन पूछा जाता है। अब बचा कोलियोकीट, तो कोलियोकीट क्या है, हमारा ऑप्शन सही होगा कि ये हेटेरोट्राइकस होता है। तो यहाँ से क्वेश्चन कितने तैयार हुए, आपसे पूछ देता है ब्रांच्ड, तो इसको स्टिक करना है। साइटोनिमा, जो साइटोनिमा भी क्वेश्चन आएगा नीचे आप देखेंगे, अभी क्वेश्चन ये पूछा गया है। स्यूडो ब्रांचिंग देखने को मिलती है। यूलोथ्रिक्स में सी शेप्ड या गर्डिल शेप्ड, ध्यान रखिएगा गर्डिल भी, गर्डल शेप्ड भी आता है कि क्लोरोप्लास्ट किसमें देखने को मिलता है, तो गर्डिल शेप्ड हमें यूलोथ्रिक्स में देखने को मिलता है, तो इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। तो ऑप्शन यहाँ हमने क्या कर दिया है, ऑप्शन हमने कर दिया है सी नंबर। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following algae is considered as an example of evolution of higher plant from algae? निम्न में से कौन सा शैवाल ऐसा उदाहरण प्रस्तुत करता है जो यह दर्शाता है कि उच्च पादपों का विकास शैवालों से हुआ है? इनमें से कौन सा है? तो बैट्रोकोस्पर्मम नहीं है, कोडियम नहीं है, स्पाइरोगायरा, इसमें फ्रिशिएला है। क्योंकि फ्रिशिएला क्यों है? क्योंकि फ्रिशिएला की जो हैबिट होती है वो कैसी होती है? टेरेस्ट्रियल होती है। कैसी होती है? टेरेस्ट्रियल होती है, अर्थात ये भूमि पर पाया जाता है। और यह दिखाता है, यहीं से ये पता चलता है कि यहीं से जो एल्गी, जनरली एल्गी कैसे होते हैं, शैवाल प्राय मैरीन होते हैं या एक्वाटिक बोलेंगे, एक्वाटिक, एक्वाटिक होते हैं। एक्वाटिक का मतलब क्या होता है? जलीय होते हैं। तो ये जैसे जलीय हैं, जलीय से ये कहाँ पहुंचा? धीरे धीरे ये ऐसा है जो मिट्टी पर पाया जाता है, भूमि पर पाया जाता है। और जो हमारे नए एंजियोस्पर्म प्लांट वगैरह हैं ये सब भूमि पर है। तो इससे ये पता चलता है कि ये अच्छा एग्जाम्पल है इस बात का कि उच्च पौधों का विकास शैवालों से हुआ है। तो इसका ऑप्शन है फिशिएला। अच्छा, बैट्रोस्पर्मम क्या है? तो बैट्रोस्पर्मम रेड एल्गी है। अच्छा, स्पाइरोगायरा तो आप सब जानते हैं क्लोरोफाइसी का सदस्य है। देखिए अभी हमने बताया था ना, यही क्वेश्चन आया था ना, false branching is found in. False branching किसमें देखने को मिलती है? कूट शाखन पाया जाता है। तो अभी हमने बताया था कि साइटोनिमा क्या है? साइटोनिमा एक ब्लू ग्रीन, कैसे है? ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी है। और इसमें क्या होता है, एक्चुअली में ब्रांचिंग नहीं होती है, मगर ये इस तरीके से ध्यान रखिएगा, ये ऐसी कुछ संरचना बना लेता है ऐसे, और इसमें इस तरह जिलेटिनस का आवरण चढ़ा रहता है। तो ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे इसमें शाखा निकली हो। ये क्या निकली हो? शाखा, जबकि वास्तविक शाखा नहीं होते, उसमें दो ट्राइकोम या दो फिलामेंट्स होते हैं अलग-अलग, मगर वो जिलेटिन के कारण एक दूसरे से इस प्रकार व्यवस्थित होते हैं कि लगता है शाखा, इसीलिए कहते हैं फॉल्स ब्रांचिंग, यानी झूठ मूठ की शाखा का पाया जाना, तो साइटोनिमा है। ग्लूट्रेकिया क्या है? ये भी ब्लू ग्रीन एल्गी है, ध्यान रखिए ये क्वेश्चन बन चुका है, ब्लू ग्रीन एल्गी है ग्लूट्रेकिया। और जो ग्लूट्रेकिया होता है इसकी खास बात क्या होती है, इसके अग्रभाग पर, ये ध्यान रखिएगा क्वेश्चन बना है, इसके अग्रभाग पर क्या पाया जाता है, इसके अग्रभाग पर हेट्रोसिस्ट पाया जाता है, हेट्रोसिस्ट पाया जाता है। क्वेश्चन बना था कि टर्मिनल हेट्रोसिस्ट किसमें देखने को मिलता है, आ, उस जो भी पेपर हुआ था उसका ऑप्शन था ग्लूट्रेकिया, तो अभी नजर आया। और नॉस्टॉक में कैसा देखने को मिलता है, तो इंटर कैलरी होता है, इंटर कैलरी। और ये ध्यान रखिएगा एक एक लाइन ये जो बोल रहे हैं ये सब क्वेश्चन बना हुआ है, क्योंकि हम आपके साथ लगभग दो सालों से जुड़े हुए हैं, हमने ढेर सारे आपके पेपर सॉल्व कराए, अलग-अलग स्टेट के सॉल्व कराए और ढेर सारा आपको मैटर दिया, जूलॉजी का, बॉटनी का, बहुत सारी किताबों का अध्ययन किया। पिछले कई वर्षों से हम डिग्री कॉलेज में अध्यापन कार्य भी कर रहे हैं एज ASSISTANT PROFESSOR, तो लंबा अनुभव है, तो क्वेश्चन देखकर ही पता चल जाता है कि ये पूछा गया है कि नहीं पूछा गया है। जब आप लंबे समय तक आप लोगों का तैयारी करा रहे हैं, आपके साथ जुड़े हुए हैं और बहुत बड़ा एक परिवार भी हमने तैयार कर दिया, जहाँ इतने लोग अंतोगत्वा सिलेक्ट भी हुए, अच्छे अच्छे कोचिंग में दो चार पाँच लड़के सिलेक्ट हुए, हम सत्तर प्लस सीना ठोक कर कहते हैं कि सत्तर प्लस का सिलेक्शन हमने दिया है। आप हमारे टेलीग्राम चैनल का जो हमारा ऑफिशियल चैनल है उसका लिंक आपको उसमें दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ देखिएगा पूरे दिन चर्चाएँ चला करती हैं, किसकी ज्वाइनिंग है, कौन क्या हुआ, तो वो सब हमारे मित्र, बहुत सारे मित्र हमारे चयनित हुए। और ख़ास बात यह है कि जो मित्र हमारे छूटे चयन होने से, वो उनकी गलतियों से छूटे या पढ़ने में ध्यान नहीं दिया, तो वही मित्र फिर पुनः मेंबरशिप ले रहे हैं। तो ये चीज़ ये शो करती है कि कंटेंट अच्छा है और हम मेहनत कर रहे हैं आपके साथ, तो आपको हम पर विश्वास है तभी तो आप ले रहे हैं। वरना एक बार जो अगर जैसे कोचिंग संस्थान होता है, अगर एक बार फंस गया तो दोबारा वो आएगा ही नहीं। तो ऐसे हमारे जो मैक्सिमम मित्र हैं जिनका चयन नहीं हुआ वो सब पुनः मेंबरशिप लिए हैं। तो ये उनका हम पर विश्वास है और जितना वो लोग हम पर विश्वास कर रहे हैं उतनी हमें मेहनत भी करनी पड़ रही है, क्योंकि जब आप बहुत अच्छा देते हैं तो वो अपना रिकॉर्ड बनाए रखने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तो ये भी हमारी एक मजबूरी है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नया क्वेश्चन क्या कह रहा है, the terrestrial algae Friesiella tuberosa was discovered by, very very important. और ये ASSISTANT PROFESSOR में भी क्वेश्चन पूछा गया है, ASSISTANT PROFESSOR में भी पूछा गया है, और सॉरी प्रोफेसर में भी पूछा गया है। इसके अलावा ये पीसीएस में भी क्वेश्चन पूछा गया है। स्थलीय शैवाल फ्रिचियोरा ट्यूबरोसा की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज करने का श्रेय एम ओ पी अयंगर को जाता है। इन्हीं एम ओ पी अयंगर को फादर ऑफ इंडियन फाइकोलॉजी कहते हैं। क्या बोलते हैं? फाइकोलॉजी। भारत में शैवाल विज्ञान का पिता एम ओ पी अयंगर को कहते हैं। फ्रिज को क्या बोलते हैं? तो फ्रिज को father of, father of algae के नाम से, फाइकोलॉजी के नाम से जानते हैं। मतलब ये पूरे विश्व के पिता हैं, फाइको सॉरी फाइकोलॉजी के नाम से जानते हैं। आर्यन सिंह का योगदान किसना है? आर्यन सिंह का योगदान पूछता है तो इनका योगदान ब्लू ग्रीन एल्गी पर है, ब्लू ग्रीन एल्गी पर है, ध्यान रखिएगा। इन्होंने हेट्रोसिस्ट पर काम किया है। हेट्रोसिस्ट, ये क्वेश्चन बना है आर्यन सिंह का। अब ये TGT में बना हो या इसमें नहीं, आ, इससे पहले एलटी में शायद बना है आर्यन सिंह का, तो ध्यान रख दीजिएगा, देख लीजिएगा एक बार। The most important function of heterocyst, heterocyst का मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या होता है, मुख्य कार्य हेट्रोसिस्ट का क्या होता है? तो इसका मुख्य कार्य होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन करना या नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना। क्या करना? नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना, ध्यान रखिएगा। ये क्या करता है? नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है। फिलहाल इसका मेन लक्षण नहीं पता ये करता क्या है, मगर वैज्ञानिकों ने प्रयोगों द्वारा यह सिद्ध किया कि ये नाइट्रोजन में करता है। और जब क्वेश्चन बनता है इससे हेट्रोसिस्ट से, तो आपको नाइट्रोजन फिक्सेशन लगाना है। ब्लू ग्रीन एल्गी से भी बनता है तो सबसे ज़्यादा उपयोगिता उसकी नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी होती है, तो उसको भी आपको सही करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following shows heterotrichous habit, निम्न में किसमें हेट्रोट्राइकस स्वभाव देखने को मिलता है? तो फ्रिशिएला में हेट्रोट्राइकस स्वभाव देखने को मिलता है। वहां कोलियोकीट था, यहाँ ऑप्शन चेंज हुआ फ्रिशिएला। ये सब एक ही ग्रुप के हैं, हेट्रो मतलब फ्रिशिएला है और कोलियोकीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The cyclosis in the cytoplasm of Chara can be observed. अगर हम साइक्लोसिस क्या होता है देखिएगा, साइक्लोसिस, साइक्लोसिस का मतलब ये वैज्ञानिकों ने सिद्ध किया कि जो साइटोप्लाज्म होता है वो राउंड अप राउंड अप घूमता है, इस तरह से साइटोप्लाज्म घूमता है। क्या घूमता है? जो साइटोप्लाज्म है वो राउंड अप घूमता है, चक्कर मारता है। तो ये किस में देख सकते हैं? तो ये हम इंडोप्लाज्म में, कारा के इंडोप्लाज्म में इसको देख सकते हैं, तो इसका ऑप्शन ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बन चुका है एग्जाम में। The red colour of the Red Sea is caused by the heavy growth of, लाल समुद्र का लाल समुद्र का लाल रंग किसकी अत्यधिक वृद्धि के कारण होता है? तो ये किसकी वृद्धि होता है? तो ट्राइकोडेस्मियम इराइथ्रियम एक ऐसा शैवाल है जिसकी ग्रोथ या वृद्धि के कारण समुद्र का रंग लाल हो जाता है। क्या होता है? जिसके कारण हम रेड सी बोलते हैं। तो क्वेश्चन दे देता है, वही देता है, रेड सी किसके कारण होता है? तो ट्राइकोडेस्मियम इराइथ्रियम के कारण रेड सी हो जाता है। ये बहुत उम्दा क्वेश्चन है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following shows physiological anisogamy? निम्नलिखित में किसमें फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी पाई जाती है? फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी किसमें देखने को मिलती है? तो बताइएगा फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी किसमें देखने को मिलती है? ये आपके ऑप्शन है। तो फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी कहाँ देखने को मिलती है? तो प्रायः हमें स्पाइरोगाइरा में फिजियोलॉजिकल एनाइसोगैमी देखने को मिलती है। वाल वाक्स में पूछा गया था अभी 2000 जो 21 में एग्जाम हुए TGT PGT के, जिनके नियुक्ति पत्र बढ़ रहे हैं, तो इसमें क्रिटेंसिया क्रिटेंसिया स्टेज पूछा था, क्रिटेंसिया स्टेज पूछा था, तो वाल वॉक्स सही था उसका ऑप्शन। और पॉलीसाइफोनिया में जो यहाँ पूछता है क्वेश्चन, पॉलीसाइफोनिया से जो पूछता है, यहाँ पूछता है कि ये कितने साइफन होते हैं, तो ये मल्टी एक्सियल होता है, ध्यान रखिएगा मल्टी एक्सियल होता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। इसमें सी शेप्ड या गर्डिल शेप्ड क्लोरोप्लास्ट, क्वाड्रीफ्लैजिलेट जो स्पोर पाया जाता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following marine algae is called kelp? निम्नलिखित समुद्री शैवाल में किसे केल्प कहते हैं? समुद्री शैवाल में केल्प किसे कहते हैं? तो लैमिनेरिया एक ऐसा है जिसे हम केल्प के नाम से जानते हैं। किसके? केल्प के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। केल्प के नाम से किसको जानते हैं? लैमिनेरिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In which of the following algae Hammerling proved the importance of nucleus in heredity? निम्नलिखित में से किस शैवाल में हैमरलिंग ने आनुवंशिकी में केंद्रक के महत्व को सिद्ध किया? हैमरलिंग ने प्रयोग किया था, जब आप साइटोलॉजी पढ़ते हैं, देख रहे हैं साइटोलॉजी पढ़ते हैं, तो वहाँ एक छतरी वाला शैवाल रहता है और ये दिखाते हैं कि उसका डंठल या इस तरह वो काटा गया और काट कर लगाया गया एक का डंठल दूसरे में इस तरह से। तो किसमें किया था प्रयोग अपना? एस्टाबुलेरिया में। किसमें किया था? एस्टाबुलेरिया। क्लोरेला से कौन सी दवा निकाली जाती है? तो क्लोरेलिन निकाली जाती है, क्लोरेलिन निकाली जाती है और इसका प्रयोग हमने फोटोसिंथेसिस की रिसर्च में किया है क्लोरेला का। यहाँ से क्वेश्चन बनता है। क्लेमाइडोमोनास से जो क्वेश्चन बनता है वो पालमेला स्टेज पूछता है, पालमेला स्टेज पूछता है, या पूछ देगा कि आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, ओगैमस तीनों किसमें देखते हैं ये, या पूछ देगा कप शेप्ड क्लोरोप्लास्ट किसमें पाया जाता है? क्लेमाइडोमोनास। स्पाइरोगायरा से क्या पूछता है? स्पाइरोगायरा से स्क्लेरीफॉर्म कंजुगेशन पूछ सकता है।
लेटरल कंजुगेशन पूछ सकता है तो स्पाइरोगायरा सही करना है। और स्पाइरोगायरा से पूछ देता है स्पाइरल क्लोरोप्लास्ट किस में देखने को मिलता है, फीता के आकार का, तो स्पाइरोगायरा। तो ऑप्शन इसका चूंकि जो पूछा है वो डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In which of the following alginic acid, alginic acid जो करेक्टरिस्टिक फीचर है वो है क्लोरोफाइसी, फियोफाइसी, फियोफाइसी का है, किसका है? फियोफाइसी का, फियोफाइसी का है, ध्यान रखिएगा। यानी जो इनको बांटा गया है वो किसमें बांटा गया है, साइनोफाइसी, क्लोरोफाइसी और फियोफाइसी, रोडोफाइसी, तो फियोफाइसी का करेक्टर है alginic, occur in the middle lamella of primary wall. तो अब यहाँ देख लेते हैं फियोफाइसी के सदस्य अगर देख जाएं तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। तो लैमिनेरिया, माइक्रोसिस्टिस, तो माइक्रोसिस्टिस तो नहीं मालूम, लैमिनेरिया किसका है? फियोफाइसी का सदस्य है, फियोफाइसी का। यूलोथ्रिक्स स्पाइरोगायरा ये क्लोरोफाइसी के हैं। पॉलीसाइफेनिया वैटकोस्पर्मम ये रोडोफाइसी के सदस्य हैं, रोडोफाइसी के सदस्य हैं। कारा बाउचेरिया ये क्लोरोफाइसी के सदस्य हैं। ऑप्शन इसका ये सही कर देंगे क्योंकि ये दोनों फिर किसके सदस्य हैं? फियोफाइसी के। तो फियोफाइसी में एल्जिनिक एसिड पाया जाता है, तो ऑप्शन इसका हम ए सही कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Recent electron microscopic studies on cell division and motile cell of the green algae have revealed that the genera related to the origin of land plants में भी हरित शैवालों के कोशिका विभाजन व चल कोशिकाओं की अभिनव इलेक्ट्रॉन सूक्ष्म अध्ययनों ने प्रदर्शित किया है कि स्थलीय पौधों की उत्पत्ति संबंधित वंश से है। तो स्थलीय पौधों की, तो देखा अभी हमने बताया था स्थलीय में क्या बताया था, फ्रिशिएला, यही तो बताया था फ्रिशिएला और यूलोथ्रिक्स साथ में लगा तो यही सही कर देंगे, बकाया कहीं कुछ है नहीं तो उनको छोड़ देंगे, तो ऑप्शन कर देंगे फ्रिशिएला और यूलोथ्रिक्स। और आज का last question, motile reproductive spores are absent in, motile reproductive तो देखिएगा किसमें किसमें एब्सेंट होते हैं, तो बेसिलियोफाइसी में प्रेजेंट रहता है, रोडोफाइटा में, रोडोफाइटा और फियोफाइटा, फियोफाइटा में प्रेजेंट रहता है, क्लोरोफाइटा में प्रेजेंट रहता है, मगर साइनोफाइसी जो है, साइनोफाइसी का मतलब साइनोफाइटा में एब्सेंट रहता है और रोडोफाइटा, तो ऑप्शन इसका ए सही कहने, इसके पूरे जीवन चक्र में कोई भी ऐसी अवस्था नहीं होती जो मोटाइल हो। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट जरूर करिएगा और हमारे साथ यूं ही अपना प्यार बना कर रखिएगा और यूं ही आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इसी के साथ नमस्कार।